अरे शीतल, क्या कर रही है? जल्दी आ। मेकअप कर रही हूँ माँ, आती हूँ। शीतल मेकअप करने के बाद बाहर आई। उसकी माँ पहले से ही बाहर इंतजार कर रही थी। दोनों मंदिर जाने वाले थे। मेकअप करने में कितना टाइम लगता है बेटी? टाइम लगता है माँ, आप नहीं समझोगे। हाँ हाँ, मैं तो बुढ़ी हो गई हूँ, मैं कैसे समझूंगी। लेकिन बेटी घर का कामकाज भी तो सीखना पड़ेगा, नहीं तो ससुराल जाके क्या करेगी? हाँ, वहां भी मेकअप ही करूंगी माँ, मैं तो एक ब्यूटी पार्लर खोलूंगी। अच्छा, और घर का काम कौन करेगा? नौकरानी रख दूंगी, ब्यूटी पार्लर से बहुत पैसा आएगा, बहुत अच्छा मेकअप करती हूँ मैं। और अगर तेरी सास ने तुझे काम नहीं करने दिया तो? तो सास बदल लूंगी। <laughs> तू भी ना बेटी कुछ भी बोलती है। <laughs> अब चलो माँ, देर हो रही है। शीतल और उसकी माँ मंदिर चली गई। मंदिर में पंडित जी दोनों को बहुत अच्छी तरह से पहचानते थे।
अरे मंजू बहन, बेटी जवान हो गई है, शादी वादी करवाओगी कि नहीं?
हाँ पंडित जी, आपकी नजर में कोई अच्छा लड़का है क्या?
है ना, मैं फोटो लेकर आता हूँ घर, उसी बहाने शीतल बेटी के हाथों का चाय भी पी लूंगा। <laughs>
पंडित जी शाम को एक लड़के का फोटो लेकर घर आए। लड़के का फोटो देखकर शीतल शादी के लिए मान गई। लड़के का नाम मुकुंद था और वो किराने की दुकान चलाता था और एक महीने के अंदर शीतल की शादी हो गई। ससुराल को लेकर हर लड़की की तरह शीतल के मन में भी बहुत सारे सपने थे, लेकिन हर लड़की की तरह शीतल के सपने भी टूटने वाले थे। शीतल की सास का नाम बिमला था और वो बहुत खड़ूस थी। बिमला ने शीतल से कहा, बहू, इस घर में हम चार लोग हैं, मैं, मेरा पति, मेरा बेटा और मेरी बेटी, तुम्हें मिलाकर पांच। हर रोज पांच लोगों के लिए खाना बनाना पड़ेगा। खाना? लेकिन मुझे तो खाना बनाना नहीं आता। क्या खाना बनाना नहीं आता? पंडित जी ने तो कहा था कि तुम अच्छी संस्कारी और सुशील लड़की हो। हाँ माँ जी, वो तो मैं हूँ। क्यों, सुशील लड़की होने के लिए खाना बनाना जरूरी है क्या? अरे अरे अरे, ये देख बेटा, तेरी बहू घर आते ही मुझसे जबान लड़ा रही है, इसे खाना बनाना भी नहीं आता। पंडित जी ने रिश्ता भेजा था, इसीलिए हमने ज्यादा पूछताछ ना करके ही शादी फाइनल कर लिया, लेकिन हमारे साथ धोखा हो गया है बेटा, धोखा हो गया है। अरे ये तो गजब बात हो गई, मैंने खाना बनाना नहीं सीखा लेकिन मुझे कुछ और काम आता है। शीतल के ससुर ने पूछा,
क्या काम आता है तुम्हें?
मुझे ब्यूटी पार्लर का काम आता है, मुझे मेकअप करना बहुत अच्छा लगता है और मैं एक ब्यूटी पार्लर भी खोलना चाहती हूँ। क्या ब्यूटी पार्लर खोलना चाहती हो? हाय हाय हाय, ये कैसी बहू लाई मैं, ये तो बाहर काम पर जाना चाहती है। शीतल समझ गई कि इस घर में उसका सपना पूरा नहीं हो सकता। शाम को जब शीतल रसोई में खाना बनाने की कोशिश कर रही थी, तभी वहां उसकी ननद पल्लवी आई। भाभी लाइए, मैं आपकी मदद कर देती हूँ। अरे ननद जी, बहुत बहुत धन्यवाद, मुझसे तो ये हो ही नहीं रहा था। बस वो माँ को मत बताना, वो सुनेंगी तो मुझ पर गुस्सा करेंगी।
एक बात पूछूं पल्लवी, कि तुम्हारे घर वाले मेरे ब्यूटी पार्लर में काम करने की बात सुनकर चिढ़ क्यों गए? ये सब पुराने ख्यालात के लोग हैं भाभी, आप और हम मॉडर्न हैं, हमारे ख्यालात इनसे नहीं मिलेंगे। सच बताऊं भाभी, मुझे भी ब्यूटी पार्लर खोलने का बहुत शौक है, लेकिन मुझे मेकअप नहीं आता अच्छे से। अरे वाह, चिंता मत करो, मैं सिखा दूंगी तुम्हें सब कुछ, और फिर दोनों मिलकर ब्यूटी पार्लर खोलेंगे। एक तरफ से बदसूरत लड़कियों को घुसाएंगे और दूसरी ओर से उन्हें खूबसूरत बनाकर निकालेंगे। <laughs> पल्लवी शीतल के पास छुप छुप कर मेकअप का काम सीखने लगी। पल्लवी बाहर कॉलेज ट्यूशन जाती थी, उसकी काफी जान पहचान थी। एक दिन पल्लवी ने शीतल से कहा, भाभी एक शादी का काम है, करोगी? अच्छा खासा पैसा मिलेगा। हाँ हाँ क्यों नहीं, घर पर कुछ बहाना बनाना पड़ेगा। घर पर बहाना बनाकर शीतल और पल्लवी शादी में मेकअप करने चली गईं। उन्हें अच्छा खासा पैसा मिला। लड़कियों को शीतल का काम इतना पसंद आया कि उन्होंने खुश होकर एक्स्ट्रा पैसे भी दिए। कुछ ही दिनों में मैं ब्यूटी पार्लर खोलूंगी, आ जाना सभी। इसी तरह शीतल छुप छुप कर शादियों में मेकअप का काम करने लगी। धीरे धीरे पैसा जमा करके उसने एक छोटा सा ब्यूटी पार्लर खरीद भी लिया। अब बस सामान खरीद कर ब्यूटी पार्लर का काम शुरू करना था। लेकिन तभी यह खबर बिमला के कानों में पहुंच गई। क्या तुमने ब्यूटी पार्लर खोला है? हमारे घर की बहू होकर बाहर काम पर जाना चाहती हो? हाँ?
हमने बार बार मना किया था ना, करम जली।
मुकुंद ने शीतल को एक थप्पड़ मारा। शीतल नीचे गिर पड़ी। उसका सर दीवार से टकरा गया और उसकी मौत हो गई।
अरे बेटा, ये क्या किया तूने? मार कैसे डाला? मैं तो सिर्फ थप्पड़ मारना चाहता था, लेकिन ये क्या हो गया?
जल्दी बॉडी को छिपा दो, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी। तीनों ने शीतल की बॉडी को उसी ब्यूटी पार्लर के नीचे जमीन में दफना दिया। पल्लवी घर लौटकर भाभी को ढूंढने लगी तो बिमला ने कहा, भाग गई है वो, अब से इस घर में उसका नाम भी मत लेना। लेकिन अगले ही दिन अचानक से मुकुंद की दुकान पर आग लग गई। अचानक से कमाई का एकमात्र जरिया बंद हो गया। ये पापी पेट लोगों से क्या क्या करवाता है। भूख के मारे बिमला को उस ब्यूटी पार्लर की याद आई। पल्लवी बेटी, तुझे भी थोड़ा बहुत मेकअप आता है ना, जा तू ब्यूटी पार्लर चला। लेकिन माँ, मुझे अच्छी तरह से नहीं आता है। अरे तू दो तीन दिन जा तो सही, सब कुछ सीख जाएगी। पल्लवी ब्यूटी पार्लर में गई, लेकिन उसका हाथ कांप रहा था। उसे ज्यादा कुछ आता भी नहीं था, इसीलिए वो बहुत ज्यादा टेंशन में थी। तभी एक औरत आई। तुम बाल काट सकती हो ना? मेरे बाल ठीक से काट दो, मुझे शादी में जाना है। वो औरत बैठ गई, लेकिन पल्लवी ने डर के मारे कैंची पर हाथ भी नहीं दिया। उस औरत ने आंखें बंद कर ली। तभी पल्लवी ने देखा अचानक से कैंची अपने आप हवा में तैरने लगी और वो कैंची अपने आप ही उस औरत के बाल काटने लगी। अरे ये क्या, ये जादू कैसे हो रहा है? बाल कटने के बाद वो कैंची अपनी जगह पर वापस आ गई। वो औरत बड़ी खुश हुई। अरे वाह, बहुत अच्छा काटा है, ये लो पैसे। पैसे देकर वो औरत चली गई, लेकिन पल्लवी को कुछ समझ नहीं आ रहा था। वो हैरान थी। तभी उसके सामने शीतल की आत्मा आई। पल्लवी, हैरान मत हो, वो मैं थी। मुझे पता था कि तुम घबराई हुई थी, इसीलिए मैं तुम्हारी मदद करने के लिए आई। मैं इसी जमीन के नीचे हूँ पल्लवी।
शीतल की आत्मा ने पल्लवी को सब कुछ बताया और उसे इस मर्डर का बदला लेने के लिए कहा। पल्लवी ने पुलिस में खबर की, बिमला उसके पति और मुकुंद को अरेस्ट किया गया। पल्लवी अकेली उस घर में रहने लगी और ब्यूटी पार्लर चलाने लगी। शीतल की आत्मा उसी ब्यूटी पार्लर में रह गई क्योंकि वही उसका सपना था और वही जादुई तरीके से लोगों का मेकअप करने लगी। पल्लवी की अच्छी खासी कमाई होने लगी और शीतल भी खुशी खुशी अपना सपना पूरा करने लगी। कोमल के चेहरे पर बचपन से ही काले धब्बे थे, इसलिए सब उससे नफरत करते थे। देखा तुमने, इतना अच्छा रिश्ता हाथ से निकल गया। जो भी आता है इसका चेहरा देखकर रिश्ता मना करके चला जाता है। पता नहीं कितनी बदसूरत है तुम्हारी बहन।
इसी बात का तो रोना है मधु। इसकी वजह से मेरी भी समाज में बहुत बदनामी हो रही है। उम्र बढ़ती जा रही है। सब मुझे ताने देते हैं कि मैं भाई होकर अभी तक अपनी बहन की शादी नहीं करवा पा रहा। पता नहीं ऐसी बदसूरत बहन का भाई होना ही मेरे भाग्य में क्यों लिखा था।
अब बस भी करो, तुम दोनों तो कोमल के पीछे ही पड़ गए हो। इसमें उस बेचारी की क्या गलती है? जब ये पैदा हुई थी तभी से इसके चेहरे पर यह निशान है। पर मेरी बेटी लाखों में एक है, कितनी गुणवती है, पूछो जरा मधु से। घर के सारे काम करके ये देती है, बाजार से सामान लाना, बनाना, सबकी देखभाल करना। अगर कोमल ना हो तो इस घर का क्या हाल हो, ये तुम नहीं जानते। माँ, भैया भाभी ठीक ही तो कह रहे हैं, मेरी वजह से इन्हें कितनी बातें सुनने को मिलती हैं। काश मैं पैदा होते ही मर जाती तो आज आप सब पर इतने दुख ना आते। कोमल, मेरी बच्ची, आज बोल दिया, आगे से ऐसा मत बोलना। तुम्हारे पिता के जाने के बाद तुम दोनों बच्चे ही तो मेरा सहारा हो। रमेश, अपनी बहन को गलत मत बोल, अगर उसे कुछ हो गया तो मैं तुझे कभी माफ नहीं करूंगी। अरे माँ जी, आप जानती नहीं हो, अभी तो ये रोकर चुप हो जाएगी, उसके बाद फिर से वही कहानी। कोई रिश्ता बताऊंगी इसके लिए तो इसकी शक्ल देखकर फिर रिश्ते के लिए मना हो जाएगा। अब सारी जिंदगी इसको हम घर पर थोड़ी रख सकते हैं, हमें भी अपना परिवार बनाना है। लोग तो बातें बनाएंगे ना कि कुंवारी लड़की को घर पर बिठा रखा है। अपने भैया भाभी की बात सुनकर कोमल रोती हुई घर से बाहर चली गई और सड़क किनारे बैठ गई। कुछ देर तक कोमल ऐसे ही रोती रही। उसके बाद घर आई और उसने किसी से कुछ नहीं कहा, चुपचाप घर के काम किए और सो गई। अगले दिन जब कोमल सोकर उठी तो उसने देखा उसके कमरे की दीवार पर लगा हुआ शीशा गायब है। उसने बाहर जाकर अपनी माँ और भाभी से पूछा। माँ जी से पूछने की कोई जरूरत नहीं है, तेरे कमरे का शीशा मैंने ही लिया है। मेरा शीशा टूट गया था इसलिए मैंने तेरे कमरे का शीशा उतार कर लगा लिया। वैसे भी तुझे अपना चेहरा देखने की कोई जरूरत नहीं है, तू देखने में इतनी बदसूरत है कि तेरे चेहरे में देखने लायक कुछ भी नहीं है। मधु, ये जो तुम्हारा व्यवहार है ना, बिल्कुल भी ठीक नहीं है। कोमल फिर से एक बार उदास हो जाती है। उसे अपने लिए बहुत दुख होता है। कोमल, तू मन छोटा मत कर, तू एक काम कर, तू बाजार से नया शीशा खरीद ला, फिर कहीं आना जाना होता है तो घर में और शीशा नहीं है। कोमल अपनी माँ से पैसे लेकर नया शीशा खरीदने के लिए चली जाती है। तभी एक बूढ़ी औरत भूखी प्यासी कोमल से कुछ खाने के लिए मांगती है।
बेटी, कुछ पैसों की मदद कर दो, मेरा पोता बहुत बीमार है, घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं है। मेरी बहू मेरी राह देख रही होगी, किसी ने भी मेरी मदद नहीं की, मेरी थोड़ी सी मदद कर दो बेटी, भगवान तुम्हारा भला करेंगे। अब क्या करूं, मेरे पास तो बस ये शीशे के ही पैसे हैं, क्या करूं? या तो इनको पैसे दे देती हूँ, बाद में शीशा खरीद लूंगी। मदद कर दो बेटी, तुम्हें बहुत दुआएं मिलेंगी। ये लो अम्मा, ये पैसे रख लो, तुम्हारे काम आएंगे। जीती रहो बेटी, आज तुमने मेरी मदद की है, देखना तुम्हारे साथ हमेशा अच्छा होगा। बूढ़ी औरत कोमल को दुआएं देकर वहां से चली जाती है। कोमल थोड़ा आगे जाती है तो उसे एक कबाड़ी वाला मिलता है। कोमल देखती है कबाड़ी वाले के ठेले पर एक पुराना शीशा रखा हुआ है। कोमल उससे पूछती है, भैया ये शीशा तुम मुझे बेच सकते हो?
हाँ हाँ क्यों नहीं, मैं तो वैसे भी इस शीशे को फेंकने वाला था क्योंकि शीशे का फ्रेम टूटा हुआ है जी।
कोई बात नहीं भैया, वो तो मैं लगवा लूंगी, पर मेरे पास बीस रुपए ही बचे हैं, अगर तुम इतने का दे सको तो।
हाँ हाँ ले लो, कोई बात नहीं, मैं तो वैसे भी घर ही जा रहा था जी, जाते जाते बीस रुपए और कमा लेता हूँ।
कबाड़ी वाला कोमल को वो शीशा दे देता है। कोमल रास्ते में शीशा दुकान पर बनने के लिए दे देती है और अगले दिन वो नया फ्रेम लगवा कर शीशा घर ले आती है। अगले दिन नहा धोकर जब कोमल शीशे में अपना चेहरा देखती है तो उस शीशे में से एक चमक निकलती हुई दिखाई देती है और देखते ही देखते कोमल बहुत ही सुंदर दिखने लगती है। उसके सारे दाग धब्बे गायब हो गए थे। कोमल हैरान रह जाती है। तभी शीशे में से आवाज आती है,
मैं एक चमत्कारी शीशा हूं। मुझमें ऐसी शक्ति है कि मैं किसी को भी खूबसूरत बना सकता हूं। मैंने तुम्हें भी खूबसूरत बना दिया। मैं जानता हूं कि तुम बहुत अच्छे स्वभाव की हो और मैं उन्हीं की मदद करता हूं जो दूसरों की मदद करता है। मैं पहले एक जादूगर के घर पर इस्तेमाल होता था। जब मैं टूट गया तो उस जादूगर ने मुझे कबाड़ी वाले को बेच दिया। उसी जादूगर की कुछ शक्तियां मुझमें भी आ गईं। और जब मैंने देखा कि तुम अपने रूप को लेकर बहुत दुखी हो तो मैंने तुम्हें खूबसूरत बना दिया।
हाँ, मैं तो सचमुच बहुत सुंदर हो गई हूँ। माँ, माँ देखो, ये चमत्कारी शीशा है, इसने मुझे सुंदर बना दिया। ये तो सच में चमत्कार हो गया। कोमल, तू कितनी सुंदर हो गई है। अच्छा, तो ये चमत्कारी शीशा है। वाह कोमल, तेरी तो किस्मत ही बदल गई, तू तो बहुत सुंदर हो गई।
चलो अच्छा है, अब इसके लिए अच्छे घर के रिश्ते भी मिल जाएँगे।
हाँ, ये तूने सही बात कही। अब हम कोमल के लिए कोई अच्छा रिश्ता ढूंढ लेंगे। एक दिन कोमल को बहुत बड़े घर का रिश्ता मिल गया। वो लोग बहुत पैसे वाले थे। लड़के की माँ अपने बेटे और बेटी के साथ कोमल को देखने के लिए पहुँची। लड़के ने कोमल को देखते ही पसंद कर लिया और दोनों के रिश्ते की बात हो गई। हमें आपकी कोमल बहुत पसंद है। वैसे तो हम अपनी गरिमा की शादी पहले करना चाहते थे, पर गरिमा के चेहरे पर ये निशान है जिसे देखकर कोई भी लड़का रिश्ते के लिए हाँ नहीं कहता है। इसी कारण हम अपने बेटे की शादी पहले कर रहे हैं। आप चिंता मत कीजिए, मेरे पास एक चमत्कारी शीशा है जिसमें देखने से गरिमा बहुत सुंदर हो जाएगी। आओ गरिमा, मेरे साथ आओ। कोमल गरिमा को अपने साथ कमरे में ले जाती है और उसे शीशे में देखने के लिए कहती है। गरिमा जैसे ही शीशे में देखती है, वो बहुत सुंदर हो जाती है। सब लोग बहुत खुश होते हैं कि गरिमा कितनी सुंदर हो गई। कोमल की शादी पक्की हो जाती है। शादी का दिन नज़दीक आ जाता है। कोमल का रिश्ता इतने बड़े घर में जुड़ता देख उसकी भाभी ईर्ष्या से भर जाती है और उस शीशे को जानबूझकर तोड़ देती है। शीशा टूटते ही कोमल फिर से अपने रूप में आ जाती है। पर ये क्या, कोमल के साथ साथ मधु भी बदसूरत हो जाती है और उसके चेहरे पर दाग धब्बे हो जाते हैं। मधु घबरा जाती है। ये मुझे क्या हुआ? मेरा रूप रंग कहाँ गया? मैं बदसूरत कैसे हो गई? मैं तो कोमल से भी ज़्यादा बदसूरत हो गई। ये सब तेरी करनी का फल है। तूने जानबूझकर वो शीशा तोड़ा है ना, इसीलिए तुझे उसकी सजा मिली है। मेरी बेटी की आज शादी है और तूने मेरी बेटी की शादी तोड़वाने के लिए इस शीशे को तोड़ दिया। तू इतना ईर्ष्या से भर गई।
मधु माँ ठीक कह रही है। मैं तो चाहता था कि कोमल की शादी हो जाए। मैं बहुत खुश था, पर तुमने तो सारी हदें ही पार कर दी। तुमने उस शीशे को तोड़ दिया, जिसकी वजह से मेरी बहन सुंदर बनी थी।
जादुई शीशा, भले ही तुम्हारे टुकड़े हो गए हैं, पर मैं जानती हूँ कि तुम मुझे सुन सकते हो। मेरी भाभी को ठीक कर दो।
हाँ, मैं तुम्हें सुन सकता हूँ। मेरा जादू खत्म होने से पहले मैं तुम्हारी भाभी को ठीक कर सकता हूँ, पर इसके लिए तुम्हें अपनी सुंदरता का बलिदान देना होगा। अगर तुम्हारी भाभी सुंदर हुई तो तुम्हें हमेशा के लिए अपने इसी रूप में रहना होगा, जिसमें तुम पहले थी। बोलो, तुम्हें मंजूर है?
हाँ, आप मेरी भाभी को ठीक कर दो। मैं पहले जैसी ही ठीक हूँ। मेरी किस्मत में जो लिखा होगा वो मुझे मिल जाएगा, पर मेरी भाभी को इतनी बड़ी सजा मत दो। कोमल की बातें सुनकर मधु की आँखों में आँसू आ जाते हैं। जादुई शीशा मधु को ठीक कर देता है, पर कोमल अपने पहले वाले रूप में ही रहती है। मधु को अपनी गलती का एहसास हो चुका था, पर अब डर था कि कहीं कोमल के ससुराल वाले उसे इस रूप में देखकर शादी के लिए मना न कर दे, पर ऐसा नहीं था। कोमल, तुम्हारी सुंदरता तो तुम्हारे भीतर है। व्यक्ति अपने व्यक्तित्व से सुंदर बनता है, ना कि ऊपरी सुंदरता से। तुम हमारे घर की बहू ज़रूर बनोगी। हमारी गरिमा तुम्हारी वजह से सुंदर हुई है। तुमने जो उसके लिए किया है वो कोई भी नहीं कर सकता। बहन जी, शादी की तैयारी शुरू कीजिए। हम शाम को बारात लेकर समय पर पहुँच जाएँगे।
कोमल दुल्हन के रूप में बहुत सुंदर और प्यारी लग रही थी। ये सुंदरता उसकी अपनी खुद की पहचान थी, जो उसके व्यक्तित्व को और निखार रही थी। कोमल अपनी माँ और भाई भाभी के गले लगकर खुशी खुशी अपने ससुराल विदा होती है।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारी kahaniya देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलिएगा।